हे गाइस, देखो आज हम डिस्कस करेंगे गौतम Adani के बारे में, जो कि आप देख सकते हैं इनके सारे शेयर्स में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली थी और भाई बहुत सारे लोगों तो मैं आपको बोलूँगा डर भी चुके हैं, बिल्कुल डर चुके हैं। ये रीज़न क्या था पहले समझेंगे, अब, अब क्या हो रहा है वो भी हम समझेंगे। देखो रीज़न ये था कि जो अकाउंट ब्लॉक किया गया था या जो भी किया गया था, अकाउंट में जो पैसे थे या उनके रिपोर्ट नहीं मिल पा रहे थे, कोई ना कोई प्रॉब्लम होने की वजह से वहाँ पर कुछ तो देखने को मिला था, सही है, जिसकी वजह से शेयर में बहुत तेज़ी से गिरावट देखने को मिली क्योंकि बहुत बड़ा अमाउंट था भाई पैसे का। अब क्या हुआ कि यहाँ पर जो Adani जी हैं उन्होंने बताया कि भाई मुझे अब इन्वेस्टर्स की ज़रूरत है, इन्वेस्टर्स, तो अब यहाँ पर जो है इन्वेस्टर अपना इंटरेस्ट दिखाना स्टार्ट कर दिए हैं। देखो भाई Adani जैसी कंपनी है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखो Adani एक ऐसी कंपनी है जो काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रही थी। देखो अब बीच में जब कोई भी कंपनी ग्रो होती है ना तो बहुत सारे लोग सेटिस्फाई नहीं रहते, सभी लोग सेटिस्फाई नहीं रहते। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, सपोज मान लो आ, Adani ग्रीन, Adani ग्रीन लगभग तीन चार हज़ार परसेंट का रिटर्न दे रखा, अगर आपने खरीद रखा है तो मैं आपको बोलूँगा भगवान से ज़्यादा पूजा तो आप Adani ग्रीन के ही करोगे, मानूँगा, ऐसा कुछ लोग हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपने नहीं खरीदा और इसने पाँच हज़ार परसेंट का भी रिटर्न दिया, बोला अरे यार जाने दो जाने दो, तो वो क्या होता है ना, जिसको नहीं मिलता ना वो चाहता है कि सामने वालों को किसी न किसी तरीके से परेशान करो। तो जब भी आप ऊपर जाओगे तो मैं आपको बोलूँगा पीछे खींचने वाले बहुत सारे लोग होंगे, आपके पाँव पकड़ के खींचने वाले, और बीच-बीच में स्पीड ब्रेकर भी देते रहेंगे ताकि आपको एक टर्बुलेंस का फीलिंग आए कि भाई डर लगे उनको। इसी तरीके से एक बार ऐसा हुआ, लेकिन अब जो है वापस इन्वेस्टर्स जो है अपना इंटरेस्ट दिखाना स्टार्ट कर दिया और हजारों करोड़ का निवेश आ रहा है Adani में। और एक बार हुआ तो सही है, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, जितनी बार बोलोगे Adani ग्रुप के जो स्टॉक है खरीदे ही जा रहे हैं, बार बार खरीदे जा रहे हैं, एक बार खरीदा, दो बार, तीन बार, बार बार खरीदे जा रहे हैं। तो मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर। तो ये क्या है, एक गुड न्यूज़ है, मतलब ये जो इंडिकेशन है ना इसको हमें पॉजिटिव, पॉजिटिव मोड में लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर इन्वेस्टर आ रहे हैं खरीदने के लिए। तो कुछ भी बताने से पहले मैं आपको दिखाऊंगा, दिखाने से ना आपको पता चलेगा। देखो यहाँ पर आप टाइम देख रहे हो, यहाँ पर आप टाइम देख रहे हो कितना हो रहा, तो 11:27 हो रहा, बात सही है ना। और यहाँ पर जो खबर आया है, यहाँ पर देखो टाइम कितने बजे आया, तो लगभग 11:15 में आया है। मतलब ये खबर मैं आपको मतलब 15-20 मिनट के अंदर ही मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। संडे को ये अभी खबर आया है, तो इसका इंपैक्ट जो भी होगा कब देखने को मिलेगा, नेक्स्ट वर्किंग डे में देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है दो दिन, चार दिन, पाँच दिन पहले ये पुराना खबर आपको बताया जा रहा, बस अभी ही आया है ये खबर, इतना समझ लो। जो भी है पॉजिटिव न्यूज़ है और अच्छा खबर है यहाँ पर, तो देखने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखो देखो देखो, यहाँ पर देखेंगे तो ये रहा Infinite Trade and Investment buy in two Adani group stocks worth 1100 crore. भाई थाउजेंड करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया गया है, बहुत बड़ा अमाउंट होता है, ऐसे ही बहुत बड़ा अमाउंट होता है, लगभग 1100 करोड़ के आसपास है Adani ग्रुप में आपको बताया जा रहा। अब कौन से कौन से स्टॉक में खरीदेंगे, देखो भाई पहले टाइम बताया जा रहा, टाइम यहाँ पर आपको बताया जा रहा 1100 करोड़ का जो निवेश किया गया, यहाँ देख सकते हैं बिटवीन 10 एंड 19 जून, मतलब एक ही बार में नहीं खरीदा गया, धीरे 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 खरीदा गया। आप समझने की कोशिश करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं इन्फिनाइट ट्रेड इन्वेस्टमेंट है bought nearly 8.5 million share of Adani Green Energy Limited between 10 and 19 June के आसपास आपको बताया गया। सही है, यहाँ पर देखेंगे डे वर्थ 122, 122.51 करोड़ के आसपास बताया जा रहा, 182.51 करोड़ के आसपास फिर ये दूसरी बार खरीदारी गई की गई है, 174 करोड़ के आसपास है, 180 करोड़ के आसपास है, 179 करोड़ के आसपास है, 169 करोड़ के आसपास है। मतलब आपने देखा बार बार करोड़ों रुपए के शेयर जो है यहाँ पर खरीदे जा रहे हैं। इससे क्या पता चलता है? इससे हमें साफ साफ ये पता चलता है कि अडानी ग्रुप में किसी तरीके से बैड न्यूज़ आया है, किसी भी तरीके से एक टर्बुलेंस आया है और उस वो जो गिरावट आई ना उसके ऊपर ये लोग फायदा उठा रहे हैं। मतलब हर गिरावट पे ये खरीद रहे हैं, हर गिरावट पे ये खरीद रहे हैं, क्योंकि उनको पता है आज नहीं तो कल ये स्टॉक तो हजारों परसेंट का रिटर्न निकाल के देगा ही। तो आप लोगों ने यहाँ पर देखा, तो ये एक बहुत अच्छी खबर है जो मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। तो देखिए आपने पहला चीज़ नोटिस किया, मैंने आपको क्या बताया, ऊपर में जो मैंने आपको बताया वो अडानी ग्रीन में निवेश किया गया था, समझ में आया ना, वो अडानी ग्रीन में निवेश किया गया था। यहाँ पर देखिए Infinite Trade Investment also bought 1.93 million करके आसपास बताया जा रहा है share of Adani port special economic zone. मतलब अडानी ग्रीन में तो माल खरीदा ही गया है, अब अडानी पोर्ट में भी माल खरीदा जा रहा है। आपको पता है कि अडानी अडानी पोर्ट में कितनी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही थी, है कि नहीं है? तो इसमें भी देख सकते हैं लगभग वर्थ 126 करोड़ के आसपास जो है माल खरीदा गया 19 जून के आसपास। 19 बताया जा रहा, यस्टरडे 20 था, लेकिन भाई सेम डे तो ये नहीं बताते ना। देखो कंपनी का जो इंटरनल इन्फॉर्मेशन होता है वो चलती रहती है, चलती रहती है, लेकिन वो कब आएगा, जब पूरा काम सक्सेसफुल से हो जाएगा तब आएगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो इन्फिनाइट ग्रुप ये जो खरीदना चाहता था भाई, ये क्या एक दिन मतलब आज ही खरीदा नहीं, आज तो भाई संडे है कैसे खरीदेंगे, नहीं आप ही खुद ही बताओ संडे है कैसे खरीदेंगे, यस्टरडे तो सैटरडे था कैसे खरीदेंगे। तो इन्होंने लगभग मैं आपको बताना चाहता हूँ ये होता प्लानिंग जो पहले से ही चल रही होती है और उसके बाद ये सारी चीज़ें में ये खरीदने के लिए तैयार हो गए। और ये अकॉर्डिंग टू बीएसई नोटिस के हिसाब से जो है ये डन हो चुका है पूरी तरीके से, परचेस डन हो चुका है भाई, सही है। और इनको पता भी है कि भाई यहाँ पर अंडर प्रेशर देखने को मिला था, बहुत ज़्यादा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा था। आपको पता ही है ना कि इकोनॉमिक टाइम में जो रिपोर्ट आया था कि जो फ्रोजन हुआ है सर के अकाउंट हुआ था, ये इसके पता होने के बावजूद भी यहाँ पर माल खरीदा गया। तो यहाँ पर डेट अगर देखो मैंने आपको बताया ना, तो लगभग एक घंटे ही होने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हो वन आवर, वह एक घंटे के आसपास ये खबर मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये एक अच्छी खबर है जो अडानी ग्रुप के आसपास है। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये मानता हूँ कि बाहर से जो खबर आई है आई है, लेकिन कंपनी अंदर से मजबूत भी तो है। आपने देखा ना लगभग कुछ ही साल में कंपनी का मार्केट कैप लाखों में टच कर दिया, जो ट्वेंटी थर्टी थाउजेंड के आसपास हुआ करते थे, कुछ वन लाख हो गए हैं, कुछ टू लाख हो गए, कुछ थ्री लाख हो रहा है, आपको पता है ना। तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ शॉर्ट टर्म में कुछ भी हो सकता है। इस हिसाब से तो आप रिलायंस इंडस्ट्री को भी ले लो, लगभग वो भी तो टू थाउजेंड रुपीज़ तक गया था, टू थाउजेंड रुपीज़ से आ गया था वापस एट हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आया था कि नहीं आया था, आराम से आया था भाई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि रिलायंस अच्छी कंपनी नहीं है। जब रिलायंस इंडस्ट्री जैसे कंपनी में मोर देन फिफ्टी परसेंट गिरावट के बावजूद लोग माल खरीद सकते हैं, सॉरी मैंने यहाँ पर एक गलती कर दी, गलती क्या है कि टू थाउजेंड रुपीज़ नहीं फिफ्टीन या सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास था, फिफ्टीन या सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास था। तब ये स्टॉक लगभग कितना आ चुका था, एट हंड्रेड रुपीज़ आ चुका था। सोचो, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। सोचो जब इसमें फिफ्टी परसेंट गिरावट हुआ रिलायंस इंडस्ट्री जैसे ग्रुप में, तो किसी ने भी कोई परेशानी, बहुत सारे लोग तो मैं आपको ये भी बता रहा हूँ, अगर आप बोलो तो मैं थोड़ा रिसर्च करने में टाइम लगेगा, मेरे टीम को मैं बोलूँगा थोड़ा फोकस करने के लिए, लेकिन जब रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर का प्राइस जब एट हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आ गया था ना, तो बहुत सारे लोग बोल रहे थे ये स्टॉक तो आपको फोर हंड्रेड में मिल जाएगा। बोल तो ऐसे रहे हैं जैसे कि कंपनी अंबानी की नहीं, उनकी खुद की है, घर में ही वो मतलब मसाला बना रहे हैं, ऐसे बोल रहे हैं। तो लोगों का क्या है, बस बोल देते हैं, लेकिन बिजनेसमैन का क्या है, पहले करना है उसके बाद बोलना है। तो आपकी मर्जी रहेगी। मैं अच्छी खबर है जो मैं मैंने आपको बताया यहाँ पर। तो मैं आपको बोलूँगा Adani ग्रुप ने जितने भी आपने स्टॉक खरीद रखे हैं, थोड़ा सा पेशेंस रखे, लंबे समय में प्रॉफिट देगा, शॉर्ट टर्म में कभी भी कुछ हो सकता है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना demat account वगैरह ओपन करना चाहते हैं, तो आप अपना demat account angel broking में ओपन कर सकते हैं। नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज आपको बताया जा रहा है। देखो मेरे हिसाब से मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको सारे बेनिफिट दिए जाते हैं। जैसे एंजल में देखोगे तो N S C, B S C, mutual fund सब कुछ है। अनजान जगह पर demat account ओपन ना करें नहीं तो हो सकता है कि भाई आपके साथ मतलब फ्रॉड वगैरह हो जाए, जैसे कि कार्वी ब्रोकरेज ने किया था, पैसा लेके भाग गया था। demat account free में होते हैं, डिलीवरी चार्जेस फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरडे में, जो हर जगह में देखने को मिलता है भाई। और मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं बोलते हैं भाई देखो demat account तो खोल लिया, आगे क्या करना है मुझे समझ में नहीं आ रहा। तो उनको एक हेल्प दिया जाता, बताया जाता कि भाई देखो ये आपका वॉच लिस्ट है जहाँ पर आपको देखना है, और ये उनको कंपनी ढूँढने ढूँढने नहीं आता कि कौन सी कंपनी अच्छी है। ऐसा तो नहीं हुआ ना कि मैंने कुछ से फालतू कंपनी में लगा दिया पैसा और डूब गया। तो बताया जाता है ये ब्लू चिप कंपनी है, सही है, ये निफ्टी फिफ्टी कंपनी है, और ये मान लीजिए कि ये लार्ज कैप कंपनी है, ये सारी चीज़ बताया जाता है, ये इंटरडे के लिए है, ये फ्यूचर ऑप्शन के लिए है। तो इससे क्या होता है ना, लोगों को ना थोड़ा बहुत मतलब हेल्प टाइप का मिलता है कि हाँ भाई इतना तो ये नॉलेज पता चल गया कि मैंने जो कंपनी में पैसा लगाया है वो जानी मानी और बहुत बड़ी और अच्छी कंपनी ही होगी। तो इससे क्या होता है, उनको एक मतलब टेक्निकली सपोर्ट मिलता, बेसिक नॉलेज मिलता। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बहुत आराम से। और कुछ भी करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सपोर्ट ले।